हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक पेड़ मैं चैनल आज की वीडियो में आपके साथ इंस्टाग्राम पेज़ पेसे मैंने कुछ इंस्टाग्राम स्टोर पेसे मैंने कुछ मेकप प्रोडेक्स मगाया है जो के काफी ज्यादा affordable size में है आप सभी के साथ share कर लो मैंने eyeshadow palette स्मगाए है जो के under 300 रुपीज के है बहुत ही अच्छी इसकी pigments है और काफी good quality के products है मैं आपको इसका link description में दे दूँगी आप वहाँ से check out कर सकते हो तो start करते हैं वीडियो पसंद आई तो like करें, सबके साथ share करें और मेरे चैनल को ज़रू subscribe कर ले so पहले मैंने आपर यह hoda beauty का textured eyeshadow palette मंगाया है and मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था कि मैंने इसे purchase किया था next मैंने से repurchase किया है यहाँ पर rose gold addiction and मैंने इसका separate full review भी किया है अगर आपने अभी तक मेरा इस eyeshadow palette का full review नहीं देखा तो please आप मेरे चैनल पर चेक कर सकते हो so इसकी जो price है 300 रुपीज है and 300 रुपीज में हमें बहुत अच्छ है and बहुत ही pigmented eyeshadow palette मलता है and यह एक dupe है original नहीं है इसकी packaging काफी sturdy है काफी अच्छी है and यह कुछ इस तरह से रिखता है and as you know आपको तो मालुमी है इसकी जो pigmented काफी अच्छी है मैं आपको फिर से स्वाज बताऊंगी and one swipe में ही आप देख सकते हो कितनी ज्यादा pigmented है यहां पर हमें matte sheets देगे and यह shimmery sheets है and matte sheets भी काफी ज्यादा pigmented है one swipe में ही आप देख सकते हो काफी sturdy box है काफी अच्छा है 300 रुपीस में बहुत ही अच्छा है so आप इसे जरूर पर्चेस कर सकते हैं मैं आपको जरूर recommend करते हो next मैंने यहां पर यह master palette by mario दिया है and यह बहुत ही beautiful सा eyeshadow palette है and अगर आप इसका full review देखना चाते हैं तो do let me know the comment मैं आपको इसका full review and swatches जरूर बताऊंगी so इसकी जो price है 200 रुपीस and 200 रुपीस में आप देख सकते हो बहुत ही अच्छी quality का mirror भी दिया जाता है and यह Anastasia का palette है so यहां पर हमें एक brush भी दिया गया है यह plastic की sheet है जिसे के हम eyeshadow को save करकर रख सके and यह बहुत ही अच्छी quality का हमें brush भी दिया गया है and मैं आपको इसके swatches बताती हूँ and आप देख सकते हो एक ही swipe में बहुत ही beautiful से colors है हम इस color का highlighter की तरह भी यूज़ कर सकते है day time के लिए काफी perfect palette है and इसमें से यह 3 shares जो है matte है and बाखी के जो भी share से वह shimmery है and बहुत ही beautiful सा palette है अगर आप इसका full review देखना चाहते हो तो मुझे comment में जरूर बताएए मैं इसका full review plus swatches इसके जरूर करूँगी next मैंने यहाँ पर यह huda beauty का mini observation electric palette लिया है अगर आप इसका full review देखना चाहते हो तो मुझे comment में जरूर बताएए मैं इसका full review जरूर करूँगी उसे कुछ स्थरा की packaging में आया है and same study box and open के नहीं पर हमें यहाँ पर full size का mirror लता है जो के कापी अच्छी quality का है and travel friendly है हम इसे travel पर्स में भी से carry कर सकते है and यहाँ पर again एक sheet दी गई है and यह रहे हमारे beautiful colors and मैं आप किसका pigments बताऊंगी काफी ज्यादा यह pigmented है so एक ही swipe में आप देख सकते हो बहुत ही beautiful से colors है and इसमें हम बहुत भी different different eye makeup look create कर सकते है so यह है रहा and इसकी जो price है 150 rupees 150 rupees में काफी अच्छा palette है so definitely आप इससे purchase कर सकते हो next मैंने यहाँ पर MAC का studio powder plus foundation compact powder महाया है जिसमें मेरा जो shader वो NC25 है and यह एक dupe MAC का compact powder है so यह कुछ इस तरह की black MAC matte packaging में आता है and open करने पर हमें यहाँ पर एक mirror दिया जाता है next मेरा जो shade है वो कुछ इस तरह से है and काफी ज्यादा pigmented है powdery है and blendably easily हो जाता है next इसे open करने पर हमें एक sponge applicator दिया जाता है जो के काफी अच्छी quality का है and इसकी जो price है 140 rupees जी हाँ friends 140 rupees में काफी अच्छा compact powder हमें मिलता है so काफी अच्छा है next मैंने यहाँ पर यह dermacol का waterproof SPF 30 make-up cover मगाया है जो के full coverage foundation है and इसमें जो मेरा shade है वो 215 है so इसे open करते है and back side में इसके ingredients वगरा दे गए हम इसे 2020 तक यूज़ कर सकते है and यह रहा हमारा dermacol foundation stick and आप देख सकते हो यह थोड़ा सा pink undertone में है but यह easily blend हो जाता है and blend होने के बाद यह आपके skin में oxidize हो जाता है and अपने skin का color में आ जाता है so यह full coverage foundation as you can see कितना ज्यादा just मैंने थोड़े से ही amount में से लिया है but आप देख सकते हो इसका coverage so यह काफी full coverage foundation है so इसकी जो price है 200 rupees या 180 rupees में मैंने से लिया है so काफी अच्छा है अगर आप marriage में जाते हो या parties में जाते हो तो इस तरह का foundation हम use कर सकते है next and last मैंने यहाँ पर यह hoda beauty का mini liquid matte addiction lipstick लिया है and यह बहुत ही beautiful से nude shirts है so अगर आप इसका full review देखना चाते हो तो मुझे comment करका ज़रूर बताए है मैं इसका full review ज़रूर करूंगी and यह रहे हमारे beautiful से nudeish color and मैं आपको अभी swatch बताऊंगी so यह इस तरह की small सी lipstick है liquid lipstick and आप देख सकते हो बहुत ही beautiful सा nudeish color है day time में इस तरह की colors काफी अच्छे लगते है and इसकी जो price है 280 रूपीस यह something 240 रूपीस मैं हमें यह 4 lipstick का set मिलता है जो के काफी अच्छी बात है अगर आप इसमें से कौन सा भी eyeshadow palette यह lipstick का full video देखना चाहते हो review देखना चाहते हो तो मुझे comment में जरूँ बताएए मैं इसका full review जरूँ करूँगी and that's it मैंने यह सारी चीज़े instagram store से लिए है I hope आपको अच्छी लगे अच्छी लगे तो like करें सब के साथ share करें and मेरे चानलों को जरूँ सब्सक्राइब करें and मेरे वीडियो को जरूँ शेयर करें and बाज़ों में छोटी सी bell icon आता है उसे जरूँ लिट करें ताकि आप आने वाले मेरे वीडियो से अपडेटेड रहे and मेरे वीडियो को समय पहले देख सके so next video में भीटी स्टेबलस अभी के लिए bye bye